नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor P Srivastava. Welcome to my channel once again. और आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी यूजफुल औषधि के बारे में जिसका नाम है bilvasava, जो कि बहुत सारे ब्रांड्स में अवेलेबल है, जैसे ऊझा हो गया, डाबर हो गया, बैद्यनाथ हो गया, इन सभी में आपको ये मिल जाती है। ये जो bilvasava है ये आपके IBS, Ibd और पाचन संबंधी जो रोग होते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी औषधि है। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो bilvasava है ये क्या काम करता है, किस प्रकार की औषधि है, किन किन चीजों को मिला करके इसका निर्माण किया गया है, साथ ही इसके बेनिफिट, इसके साइड इफेक्ट और इसकी डोजेस और सेफली इसे कैसे इस्तेमाल करना है। सो चलिए लेट्स बिगिन इट. सो ये जो bilvasava है ये बहुत ही लाभकारी है जिन लोगों को डायरिया रहता है, यानी कि ये एक एंटी डायरोहील मेडिसिन है। साथ ही आपकी आंतों की कमजोरी को दूर करती है, पाचक शक्ति को मजबूत करती है और रेचक गुणों यानी एस्ट्रिंजेंट से भरपूर है। जिन लोगों को भी क्रोनिक डायरिया रहता है, जिसकी वजह से उनकी आंतें एकदम कमजोर हो गई हैं, पाचन हमेशा बिगड़ा हुआ रहता है, जो पेट है वो बहुत ही सेंसिटिव हो गया है, इसके साथ ही जिन लोगों को खाना नहीं लगता है, यानी कि मैल एब्जॉर्प्शन की प्रॉब्लम है, यानी खाते तो बहुत कुछ है लेकिन फिर भी शरीर बहुत ही जीर्ण शीर्ण कमजोर, बहुत ज्यादा ऐसा लगता है वीकनेस है शरीर में और काफी दुबला, मतलब दुबला शरीर है, तो उन लोगों के लिए भी काफी लाभदायक है। जो लोग IBSD से ग्रसित हैं, यानी कि जिसमें बार-बार कुछ भी खाया तुरंत टॉयलेट के लिए भागना पड़ता है, खाते ही मोशन की अर्ज होना, यानी खाते ही स्टूल पास करने के लिए जाना, इसको IBS यानी इरिटेबल बोल सिंड्रोम की प्रॉब्लम कहते हैं। तो अगर ऐसी दिक्कत आपको है तो उस कंडीशन में आपको जो bilvasava है वो खासा फायदा दे सकता है। क्योंकि कभी-कभी इस कंडीशन में क्या होता है ना कि आपकी आंतों में बहुत ज्यादा इन्फ्लेमेशन हो जाती है, जिसकी वजह से समटाइम्स तो आपको डायरिया यानी बार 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 दस्त की शिकायत लगती है और समटाइम्स आपको कॉन्स्टिपेशन रहता है। सो bilvasava क्योंकि एक आसावारी मेडिसिन है, यानी आसव है जिसमें गुड बैक्टीरियाज होते हैं, प्लस साथ ही क्योंकि इसमें सेल्फ जनरेटेड फर्मेंटेशन क्रिया से इसे बनाया जाता है, तो इसमें अच्छा खासा गुड बैक्टीरिया होने के कारण जिन लोगों को कभी दस्त लगना, कभी कॉन्स्टिपेशन होना, इस तरीके की शिकायत रहती है, तो उसमें ये ना तो कब्ज करता है और ना ही दस्त की समस्या जो है बार बार जाने की उसे भी मतलब ये समाप्त कर देता है। तो दोनों ही सूरतों में ये आपका काफी लाभदायक है। इसके साथ ही आमवात, जो कि नाम आप सबने सुना होगा, आमवात जो होता है जिसमें शरीर में हमारे टॉक्सिन्स जमा होने लग जाते हैं, उस कंडीशन में भी जो bilvasava है वो बहुत अच्छा काम करता है और ये हमारे शरीर को डिटॉक्स करता है। शरीर से जो विजातीय तत्व हैं जो कि यूजुअली आमतौर पे आपके ये जो बीमारियां हैं इनकी वजह से आप नहीं निकल पा रहे हैं आपके शरीर से, तो इसकी वजह से ये जो समस्या है आपकी वो भी दूर हो जाती है।
अब एक नजर डालते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स पे कि किन चीजों को मिला करके इसे बनाया गया है। तो देखिए, इसका जैसे कि नाम है bilvasava, तो मेन जो इसका इंग्रेडिएंट है वो है बिल्व यानी बेल। इसके अलावा इसमें पड़े हैं धातकी के फूल, कुछ पानी मिलाया गया है, साथ ही इसमें डाला गया है नाग केसर जो कि शरीर को नरिशमेंट देता है, एंटी डायरोहील होता है, और काली मिर्च पड़ी हुई है, इसमें लौंग पड़ा हुआ है, कपूर पड़ा हुआ है, और ये बहुत ही अच्छा एस्ट्रिंजेंट होता है। इसके अलावा ये आपके शरीर को, जैसा मैंने बोला, डिटॉक्स भी करता है, प्लस आपके जो आम वात है, जो आम का फॉर्मेशन है, उस कंडीशन में काफी फायदा करता है और उसे रिड्यूस करता है और धीरे-धीरे ठीक करता है। कुल मिला के अगर बात करें तो ये आपके पाचन संस्थान के लिए एक अच्छा टॉनिक है। आयुर्वेद में हम मानते हैं कि जो भी हमारे शरीर में रोग हो रहे हैं वो यूजुअली जो हमारे शरीर की प्रकृति होती है, जो हमारा बॉडी टाइप होता है, जब वो इम्बैलेंस हो जाता है तो उसकी वजह से होता है, यानी कि वात, पित्त और कफ, इनका जो सामंजस्य बिगड़ जाता है, क्योंकि प्राइमरी क्वालिटी तो हर इंसान के शरीर में होती है, लेकिन जब ये दोषा जो होते हैं इम्बैलेंस हो जाते हैं तो उस कंडीशन में आपको तरह तरह के रोगों का सामना करना पड़ता है। तो ये जो bilvasava है ये आपके वात दोष प्लस कफ दोष को पैसिफाई करता है, यानी उसका शमन करता है। तो जिन लोगों को बहुत ज्यादा ब्लॉटिंग रहती है, यानी खाना खाने के बाद पेट बहुत फूला फूला लगता है, ठीक से पेट साफ नहीं होता और कभी-कभी बहुत ज्यादा दस्त होने लग जाते हैं, मतलब मिले जुले हुए सिम्टम्स होते हैं, तो उन कंडीशन में ये bilvasava एक अच्छी रेमेडी है। अब bilvasava की डोज के बारे में एक नजर डालते हैं। बच्चों को जिन्हें इस तरीके की कंडीशन है उन्हें ढाई एम एल से लेकर के दस एम एल तक एज पर उनकी कंडीशन, जिस पे निर्भर करता है कि कितनी देनी है, दिया जा सकता है। बराबर मात्रा में गुनगुना पानी मिला के खाना खाने के बाद सुबह और शाम। उसी प्रकार एडल्ट यानी बड़ों को अगर ऐसी समस्याएं हैं तो उन्हें ये 10 से 30 एम एल तक, यानी जैसी आपकी जितनी सीवियर समस्या होगी आपके लक्षणों पे डिपेंड करता है। शुरुआत करते हैं इसको 10 एम एल से लेकर के 30 एम एल तक बराबर मात्रा में गुनगुना पानी मिला के खाना खाने के बाद दोनों समय इसका सेवन किया जाता है। अब अगर एक नजर डालें इसके साइड इफेक्ट पर, क्योंकि ये कंप्लीटली हर्ब्स नेचुरल इंग्रेडिएंट से मिलाकर के बनाया है, तो एज सच अभी तक इसके बारे में कोई भी साइड इफेक्ट की खबर नहीं है। ये कंप्लीटली सेफ है, इसका सेवन किया जा सकता है। प्रेग्नेंट लेडीज और जो लैक्टेशन मदर हैं वो अगर इसका सेवन करना चाहती हैं तो एज सच सारी दवाओं पे जैसा कि बोला जाता है कि हमेशा अपने डॉक्टर की सलाह लेकर के ही इसका उपयोग करें, क्योंकि कभी-कभी नुकसानदायक हो सकता है, क्योंकि प्रेगनेंसी में किसी प्रकार की भी औषधि नहीं लेनी चाहिए। सो, ये था इसका ओवरऑल रिव्यू। अगर आप ऐसी समस्या से जूझ रहे हैं और आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो हमारी Email आईडी नीचे फ्लैश हो रही है, इस पे आप हमें Email करके अपना अपॉइंटमेंट स्केड्यूल कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे एक लाइक they दें, दोस्तों में शेयर कर दें, और हाँ, कोई भी डाउट हो, कोई शंका हो तो या कोई भी प्रश्न हो तो नीचे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। सो Stay tuned, stay healthy, take care, thank you.